नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, paper hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं आधुनिक भारत का इतिहास, जिसमें देखेंगे यूरोपीय कंपनी का आगमन। यह हमारा चैप्टर चल रहा था और इसका पार्ट नंबर कौन सा है, थर्ड हो जाता है। इससे पहले का दो पार्ट नहीं देखें तो आपको वह देखने पड़ेंगे, वरना आपको ये समझ में नहीं आने वाला, ठीक है ना। तो आप सबसे पहले उसको देख लें, उसी के बाद यहां पर आए तो आपको अच्छे प्रकार से समझ में आ जाएगा, ठीक है भाई। चलो स्टार्ट करते हैं। तो कल के हम ऊपर भी देख लेते हैं, कल के क्लास का ऊपर थोड़ा सा। कल हमने क्या देखा था, हमने देखा था चौदह सौ अट्ठानवे के बाद में 20 मई चौदह अट्ठानवे पहले क्या आता है, पुर्तगाल, जो वास्को डी गामा आता है, कालीकट पे आता है, है ना। उसमें क्या करता है, कालीकट बंदरगाह मतलब भारत के मार्ग की खोज करता है, ये आप सभी को पता है। उसके बाद सेकंड बार कब आता है, तो आपको कि 1502 में आता है। कहां आता है, कालीकट में आता है, जमोरिन से मिलता है और क्या करता है, हेल्प मांगता है, ठीक है ना। इसके बारे में हमने कल पढ़ा था। और बात करते हैं, जब पुर्तगाली यहां पर आ ही गए थे तो उन्होंने सोचा कि भाई ऐसा करो, भारत में अपना प्रभुत्व स्थापित करने के लिए वायसराय चुना जाए। तो बात करते हैं पुर्तगालियों का पहला वायसराय कौन था, तो फ्रांसिस, फ्रांसिस्को दा अल्मीडा था। कौन था, फ्रांसिस्को दा अल्मीडा जो होता है वो बात करें पुर्तगालियों का पहला वायसराय यहां पर बन जाता है। फिर सेकंड वायसराय आता है। सेकंड वायसराय क्या होता है, जिसे कहते हैं अल्मीडा। कौन, सॉरी अल्बुकर्क, जिसे कहते हैं फ्रांसिस्को दा अल्बुकर्क के नाम से एक आता है, जो क्या करता है, जो आपको दूसरा वायसराय पुर्तगालियों का देखने को मिलता है, ठीक है ना। यहां तक हमने पढ़ा था। और दूसरा वायसराय जो होता है, दूसरा वायसराय जो होता है ये बहुत ही माइंडेड होता है, राजनीतिज्ञ होता है। और बात करते हैं यही क्या कहलाता है, बात करेंगे यही पुर्तगालियों का वास्तविक संस्थापक भी कहलाता है। कौन, फ्रांसिस्को दा अल्बुकर्क। इसके बारे में आपको यहां पर ध्यान रखना है। और यही हमने दोनों के दोनों डिस्कस किए थे, इनके बारे में थोड़ी अच्छी प्रकार से हमने पढ़ी थी। आज हम देखने वाले हैं अल्बुकर्क से आगे के बारे में, है ना। अल्बुकर्क से आगे के बारे में हम देखेंगे। तो बात करेंगे परिवर्तित पुर्तगाली वायसराय, मतलब इससे आगे के जो परिवर्तित रहे हैं, हमें दो इंपॉर्टेंट होते हैं और दो के बारे में कुछ ज्यादा यहां पर थ्योरी वाइज पूछता है, मगर हमें और के बारे में भी देखना चाहिए, क्योंकि हमें कंपटीशन एग्जाम बाई चांस अगले देना पड़ेंगे। क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ क्यों रहे हैं, अरे ये तो हम बीए पढ़ ही रहे हैं, साथ में हमें अगले जाकर गवर्नमेंट जॉब भी लेना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, अगर अभी से अच्छा पढ़ लेते हैं तो अगले जाकर क्या होगा, हमें हेल्प देखने को मिल जाती है यहीं से, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करते हैं फिर। तो बात करते हैं, आज हम देखेंगे परिवर्तित पुर्तगाली वायसराय, क्योंकि दो दो वायसराय हमने देख लिए। पहले वायसराय कौन थे, फ्रांसिस्को दा अल्मीडा, और दूसरा कौन था, फ्रांसिस्को दा अल्बुकर्क। दोनों के बारे में देखा था। अब हम देखेंगे उससे आगे के बारे में। तो अल्बुकर्क के बाद पुर्तगाली वायसराय कौन बनता है, आपको नूनो डी कुन्हा बनता है। कौन बनता है, नूनो डी कुन्हा बनता है। ध्यान रखना भी। तीसरा कौन बन गया वायसराय, तो आपको नूनो डी कुन्हा का नाम महत्वपूर्ण है। वह पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी से पंद्रह सौ अड़तीस, क्योंकि पंद्रह सौ उनतीस में क्या होता है, अल्मीडा की मृत्यु आती है, सॉरी अल्बुकर्क की मृत्यु आती है, और अल्मीडा क्या होती है, नौ में होती है। अल्मीडा क्या होती है, नौ में मृत्यु आती है, और नौ के बाद पंद्रह सौ उनतीस तक कौन बनता है, अल्बुकर्क बनता है। पंद्रह सौ उनतीस से लेकर पंद्रह सौ अड़तीस तक कौन बनेगा, ये बनेगा कौन, नूनो दी कुन्हा। तो ये आपको ध्यान रखना है।
तक पुर्तगाली प्रदेशों का शासक रहा। बात करते हैं 1530 में उसने कोचीन के स्थान पर गोवा का मुख्यालय बनाया। मतलब जो पहले कोचीन मुख्यालय हुआ करता था उसको क्या बना दिया, अब अब उसके जगह कौन बना दिया, गोवा को मुख्यालय बना दिया गया, ठीक है ना, मुख्यालय बना दिया। जब क्योंकि गोवा क्या था, इनका मुख्य एक क्या था, गोवा को लास्ट में आजाद करवाया था इन्होंने, क्योंकि यही क्या था, उनका मुख्यालय था। और गोवा को आजाद कब किया था, तो आपको इकसठ में आजाद किया था, उन्नीस सौ इकसठ। तो हमारा देश आजाद हो गया था तब भी अधिकार कर रखा था इन्होंने, तो उन्नीस सौ इकसठ में छोड़ गए हैं, है ना। इसकी बात करते हैं जब मुगल बादशाह हुमायूं हुमायूं बहादुर शाह जफर का पीछा करते हुए, किसके, बहादुर शाह का पीछा करते हुए, बात करते हैं जब हुमायूं, जब मुगल बादशाह हुमायूं बहादुर शाह जो गुजरात का शासक हुआ करता था, किसका, गुजरात का शासक हुआ करता था हुमायूं शाह, सॉरी हुमायूं बहादुर शाह जो हुआ करता था गुजरात का शासक, उसका पीछा करते हुए गुजरात पहुंचा। उस समय पुर्तगाली की सहायता प्राप्त करने के लिए बहादुर शाह ने किसका दिया था, बहादुर शाह ने बसई द्वीप हो जाता है और उसके आसपास के जो इलाके होते हैं, राजस्थान में जो बसई द्वीप पड़ता है उसके जो आसपास के और जो इलाके होते हैं उनको क्या कर दिया, पुर्तगालियों के लिए दे दिया गया, ठीक है ना। किसने, बहादुर शाह ने। तो आपको उस समय पुर्तगालियों की सहायता प्राप्त करने के लिए बहादुर शाह ने किसको, एक बसई द्वीप और उसके आसपास का क्षेत्र होता है गुजरात, सॉरी हाँ गुजरात का, बात करते हैं पुर्तगालियों को दे दिया, है ना। गुजरात का जो आसपास का क्षेत्र था वो किसका दिया, पुर्तगालियों की, मेरी हेल्प कर दे वो, है ना। तो बात करें और यदि द्वीप में भी व्यापारिक केंद्र बनाने की अनुमति दे दी कि आप वहां पर भी जो बसई द्वीप है वहां पर व्यापारिक केंद्र अपना बना सकते हो, बस मेरी मदद कर दो, हुमायूं से मुझे बचा लो। बात करते हैं हुमायूं के जाने के बाद पुर्तगालियों और बहादुर शाह के संबंध खराब हो गए। किसके, पुर्तगालियों और बहादुर शाह जो था उसके संबंध खराब हो गए। पुर्तगालियों ने बहादुर शाह को वार्तालाप के लिए जहाज पर बुलाया। किसने, पुर्तगाली जो थे उन्होंने बहादुर शाह जो था गुजरात का शासक, उसको कहां बुलाया, जहाज पर बुलाया और उसकी वहीं पर क्या कर दी, हत्या कर दी। कुना के काल में, किसके, कुना, अभी हम पढ़ रहे हैं ना तीसरा पुर्तगाल कौन था, कुना। कुना के काल में पुर्तगालियों ने बंगाल के हुगली नामक स्थान पर अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित किया। तो हुगली कहां पड़ता है, आपको हुगली पड़ता है कहां पर, बंगाल में। और पुर्तगालियों ने कहां पर स्थापित कर दिया, तो हुगली में भी क्या कर दिया उन्होंने, एक केंद्र स्थापित कर दिया। बात करते हैं पंद्रह सौ अड़तीस में जो गॉर्बियो डी कौन था, नोराना पुर्तगाली उपनिवेश का वायसराय नियुक्त हो गया। मतलब चौथा वायसराय कौन बनता है आप देखोगे यहां पर, तो कहां गया ये पंद्रह सौ अड़तीस आ चुका है। कोन्नू क्या होगा, रिटायरमेंट हो गए, उनको अलग कर दिया गया। बात करते हैं में।
कौन आ गया? गार्बिया डी, गार्बिया डी नोराना, है ना। गार्बिया डी नोराना की बात कर लें तो गार्बिया डी नोराना को पुर्तगाली उपनिवेश का वायसराय नियुक्त किया गया। उसने पुर्तगाली जहाज बेड़े को पराजित किया, उसके द्वीप और घेरा डाल दिया। उसके जो उसने किसको, उसने तुर्की, सॉरी, उसने तुर्की जहाजों, तुर्की जहाजी बेड़े को पराजित कर दिया और द्वीप पर क्या डाल दिया, घेरा डाल दिया। इसके बाद उसने बहादुर शाह के उत्तराधिकारी से संधि करके द्वीप को स्थायी रूप से पुर्तगाली अधिकार में ले लिया। मतलब तुर्की तो पहले चल रहा है, ये हम बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं, तुर्की का, है ना, तुर्की का और अरब और कौन, तुर्की अरब, अरब हो जाते हैं, अरब तुर्की के थे, तो दोनों अरब, अरब और तुर्क बात एक ही है, चाहे अरब लिख दा चाहे आपको तुर्की लिख देगा, बात वही है, ठीक है ना। तो उसने तुर्की जहाजी बेड़े को पराजित किया, उसने द्वीप पर घेरा डाल दिया, है ना, उसने द्वीप पर घेरा डाल दिया और उसके बाद बहादुर शाह के उत्तराधिकारी से संधि करके द्वीप को स्थायी रूप से पुर्तगाली के अधीन कर लिया। बात करते हैं पंद्रह सौ उनसठ में, पंद्रह सौ उनसठ में पुर्तगालियों ने दमन को, पंद्रह सौ उनसठ में पुर्तगालियों ने दमन को, दमन को भी आधिकारिक कर लिया, दमन और द्वीप, है ना। बात करते हैं इसके पूर्व पुर्तगालियों ने लंका के बड़े भाग पर अधिकार कर लिया। भारत में अन्य भागों में भी, अन्य भागों में उन्हें सफलता प्राप्त हुई। पश्चिमी तट पर सोलसेट और चोल कोरमंडल, कोरोमंडल तट, और बात करते हैं कौन सा, सैन थॉम जो मद्रास का होता है, है ना। बात करते हैं और बंगाल के हुगली उनके अधिकारक में आ गए और वहां पर उन्हें केंद्र स्थापित किए। बात करते हैं वास्तव पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में उनकी शक्ति चरम सीमा पर थी। मतलब पंद्रह सौ उनसठ में क्या था, वो भारत में एक प्रकार से कह सकते हैं सबसे शक्तिशाली हो चुके थे दक्षिण भारत में। बात करते हैं जब विश्व के तीन भाग उनके पास विस्तृत क्षेत्र थे, कैसा गोवा था, लंका था, है ना। और बात करें कौन सा था, बात करेंगे पेंगू से चीन तक, कहां से, पेंगू से चीन तक अफ्रीका के पूर्वी तट पर गोवा के वायसराय का अधीनता के चार पुर्तगाली गवर्नर थे। कौन कौन से थे ये आप देख सकते हो। तो आप कहोगे कौन से थे, पहला रखा है तुम्हारा मोजाम्बिक था, हारमुज था, मस्कट था और कौन सा था, मलक्का इनके केंद्र बन चुके थे, है ना, मलक्का इनके केंद्र बन चुके थे, है ना, और यहाँ के गवर्नर उन्हें नियुक्त कर रखे थे। बात करते हैं उसके बाद उनके पतन का युग आरंभ हुआ। अब इसके बाद इनके पतन का युग प्रारंभ होता है। तो बात करते हैं इसका मुख्य कारण यूरोपीय में पुर्तगाली शक्ति का पतन, फ्रांस, इंग्लैंड और हॉलैंड का उत्थान था। मतलब फ्रांस हो गया, इंग्लैंड हो गया, हॉलैंड हो गया, ये क्या करने लगे, व्यापार देखा कि व्यापार से बहुत कमाई हो रही है, तो भैया हर कोई चाहता है कि अपने देश की उन्नति करना, है ना, तो ये भी क्या चाहते थे, अपने देश की उन्नति करना चाहते थे। अब यहां पर क्या मिलेगा, पतन देखने को इसका मिलेगा, तो इसका तो हम आगे देखने वाले, मगर इससे पहले क्या देखेंगे, इससे पहले देखेंगे पुर्तगाली नियंत्रण एवं व्यापारिक नीतियों के बारे में, क्योंकि यहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेगा।
कि ये बताइएगा कि पुर्तगाली नियंत्रण और व्यापारिक नीतियों के बारे में समझाइएगा, तो हम क्या समझाएंगे वही देखेंगे। तो हमने सारे वायसराय के बारे में देख लिया, हमें ज्यादा नहीं पूछता है, हमें तीन वायसराय याद करना है, तीन वायसराय याद करना है बस, एक अल्मीडा, एक अल्बुकर्क और एक नीनो। तीन याद करना है, चौथे वाले का नाम याद ना रहे कोई दिक्कत नहीं है, इन तीन को याद करना है, ठीक है ना। इन तीन से ही आपसे थ्योरी पूछेगा, बाकी कहीं से नहीं पूछेगा। अब बढ़ते हैं आगे की ओर। अब हम देखेंगे कौन सा, पुर्तगाली नियंत्रण एवं व्यापार नीतियां। कौन सी? पुर्तगाली नियंत्रण एवं व्यापार नीतियों के बारे में हम यहां पर देखने वाले हैं। तो बात करते हैं पुर्तगाली की पूर्वी और भारत में नीतियां स्पष्ट थी। कैसे थी? पुर्तगालियों की जो नीतियां थी, जो उनका चरित्र था वो क्या था, एक प्रकार से स्पष्ट था। वे समुद्र पर अपनी शक्ति सर्वोच्च रखना चाहते थे, क्योंकि समुद्र से ही आए थे और समुद्र में क्या करना चाहते थे, अपनी शक्ति सुदृढ़ रखना चाहते थे, जिससे पूर्व और भारत में व्यापार पर उनका एकाधिकार स्थापित हो सके। इनका मतलब बस ये था कि हम भारत में आएंगे, अपनी एक कोठी स्थापित करेंगे और वहां का जो माल वगैरह वो खरीदेंगे और अपने देश ले जाएंगे। इनकी बस एक रणनीति थी, भारत को लूटना, ठीक है। बात करेंगे एकाधिकार स्थापित रहा। यह एकाधिकार पुर्तगाल के शाही परिवार का था, पुर्तगाल के शाही परिवार का था, जिसके लिए उन्होंने अपने प्रतिस, प्रतिस्पर्धी, प्रतिस्पर्धियों, मतलब जो अरबी वगैरह हैं, प्रतिस्पर्धियों को सैनिक बल से दमन किया था। एक ही हो जाता है, मिस्र हो गया तुम्हारा, अरबी हो गए, तुर्क हो गए, यही तो है, और कोई थोड़ी है इसकी प्रतिस्पर्धा जो हम पढ़ते हुए आ रहे हैं आपसे। तीन क्लासें हो गई, सब कुछ पढ़ते हुए हम इसको आ रहे हैं, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, इसकी बात करते हैं किया और पुर्तगाल के निजी व्यापारियों को कोई हस्तक्षेप नहीं करने दिया। तो बात करते हैं पुर्तगालियों ने अपने समुद्री राजमार्ग को क्या कहा, आपको गए इन्होंने कहा था इस्तादो दा इंडिया। क्या कहा था? इस्तादो दा इंडिया। ये भी आपको ध्यान रखना है। पुर्तगालियों ने जो समुद्री साम्राज्य हुआ करता था उसका नाम क्या दिया था? इस्तादो दा इंडिया। कौन सा? इस्तादो दा इंडिया। इन्होंने क्या कहा था? समुद्री साम्राज्य को कहा था। ये भी आपको ध्यान रखना है, नाम दिया था। इसके तहत उसने उनके इसके तहत उनके अधिकार क्षेत्र से गुजरने वाले जहाजों की सुरक्षा कर देना होता था, जिसे क्या कहा गया? जिसे क्वार्टज या फिर परिमिट कहा गया। कि भाई आपको क्या करना है, जहाजों की जो रक्षा करेंगे, जहाजों की जो सुरक्षा करेगा उसे क्या कहा गया? उसको कहा गया, उस क्षेत्र को क्या कहा गया? उस क्षेत्र को क्वार्टज या फिर परिमिट कहा गया कि इस क्षेत्र से क्या है, आप सुरक्षित हो, निकल जा सकते हो। उस क्षेत्र को क्या कहा गया? क्वार्टज या फिर क्या कहा गया? पिरामिड कहा गया कि यह बहुत ही स्वच्छ क्षेत्र है हमारे लिए, आराम से इसमें आप व्यापार कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये इन्होंने दिए थे। एक तो साम्राज्य का नाम दिया, साम्राज्य का नाम क्या दिया? तो इस्तादो दा इंडिया। और जो क्षेत्र था समुद्री से गुजरने वाला आधिकारिक क्षेत्र इनका, उसको क्या दिया था? क्वार्टज या परिमिट इन्होंने नाम दिया था। इसकी बात इतना है, आपको ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं, तथा बादशाह अकबर को भी पुर्तगालियों को क्वार्टज लेना पड़ा था।
देख रहे हो, है ना। मतलब जो कौन था, जो अकबर था, अकबर कोई विदेश की या विदेश में मतलब विदेश जाने के लिए जब हज वगैरह गए थे तो यहां पर आपको देखने को ये मिलेंगे, ठीक है ना। और बात करते हैं क्या व्यापार वगैरह करना चाहता था तब भी आपको देखने को मिलेगा। बात करें मुगल बादशाह अकबर को भी पुर्तगालियों से क्वार्टज लेना पड़ा था, मतलब कर होता है क्वार्टज, कि हमारे क्षेत्र से अगर आप गुजर जाओगे तो आपको कर देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। हिंदी महासागर पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए उन्होंने अपने कारखानों को किलो के रूप में, किलो के रूप दिया जो समुद्र तट पर स्थित थे। मतलब जो कारखाने हुआ करते थे उनको इन्होंने किलो के रूप में बना दिया कि बाई चांस अगर दुर्घटना वगैरह हो जाए या हम पर अरबी वगैरह मिस्र वगैरह कोई भी जो है वो हम पे आक्रमण करें तो हम क्या करें, उनसे अपनी रक्षा कर सकें। तो उन्हें केंद्र तो बनाए बनाए, साथ में उनको दुर्ग बना दिया, ठीक है ना। अगले कारखाने बनाए और साथ में उनको बना दिया दुर्ग बना दिया लड़ने के लिए। वही कारखाने वही दुर्ग, लड़ो और यहीं पर काम करो। तो बात करते हैं 1503 ईस्वी में कोचीन में, 1503 ईस्वी में कोचीन में, मैंने कहा था ना 1530 में कहां पर, कोचीन, कोचीन में भारत में प्रथम फैक्ट्री इन्होंने स्थापित की थी। और 1505 में कहां की थी, कुन्नूर में की थी। मैंने पहले लिखवा रखा है आपके लिए। बात करेंगे तुम्हारा 1510 ईस्वी में गोवा में दुर्ग स्थापित किए गए। कहां पर, 1510 में गोवा में दुर्ग स्थापित किए गए। सरकार ने अपने गवर्नरों अल्मीडा अल्बुकर्क को इस प्रकार के स्पष्ट आदेश दिए थे कि हिंद महासागर पर नियंत्रण स्थापित किया जाए। किस पर, हिंद महासागर पर अधिकार स्थापित किया जाए। ये किसने, आपको जो बैठा हुआ था कहां पर, पुर्तगाल में राजा, उसने क्या दिए थे, आदेश दिए थे। बात करते हैं हिंद महासागर पर कहा किया जाए, हिंद महासागर पर नियंत्रण स्थापित किया जाए। बात करते हैं इसके क्रियान्वयन के लिए अल्बुकर्क ने 1515 ईस्वी में मलक्का और हारमुज पर अधिकार किया था। ये हमने पहले पढ़ रखा है कि अल्बुकर्क कौन था। एक बात करते हैं प्रसिद्ध वास्तविक संस्थापक इसका हो जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और बात करते हैं इसी ने 1515 में कहां पर मलक्का और हारमुज पर अधिकार किया था। बात करते हैं दुर्गा पुर्तगालियों ने भारत के पश्चिमी तट पर अपने नाविक और व्यापारिक केंद्र स्थापित किए। बात करते हैं 1534 ईस्वी में बेसिन, 1535 में दीप, और बात करते हैं पंद्रह ईस्वी में दमन पर भी अधिकार कर लिया था। बात करें इस प्रकार भारत, भारत, मलाया, ईरान, अफ्रीका आदि तटों पर पुर्तगालियों का 50 दुर्ग स्थापित कर दिए गए थे। इसमें इसके जहाजी बेड़ों में 100 अधिक जहाजी बेड़ों में क्या थे, 100 से अधिक भी क्या थे, जहाज देखने को यहां पर मिल जाते हैं। बात करें हिंद महासागर पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए पुर्तगालियों को अपने प्रतिस्पर्धियों से नाविक युद्ध भी करने पड़े थे, मतलब नौसेना युद्ध भी करने पड़े थे। तभी तो भाई नौसेना शक्ति थी इनकी, तो नौसेना भी युद्ध इनको करने पड़े थे। बात करेंगे यहां पर करने पड़ा। बात करें 1509 ईस्वी में अल्मीडा ने गुजरात और मिस्र के सुल्तानों के संयुक्त नाविक बेड़े को पराजित करके अरब सागर में पुर्तगालियों को सर्वोच्चता स्थापित कर दी थी। अल्बुकर्क ने गोवा पर अधिकार करने के साथ उसके नागरिक इलाके पर भी पुर्तगाली आधिपत्य स्थापित हो गया था। ठीक है भाई, चलो अगले बढ़े फिर। चलो बात करते हैं करके बीजापुर के समुद्री व्यापार को समाप्त कर दिया था और अल्बुकर्क को, ये हमने पहले पढ़ चुके हैं, बस हम रिवाइज कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है ना। जो दे रखा है उसने बस वही हम पढ़ रहे हैं, ये हमने पहले भी पढ़ चुके हैं, इसका समझा चुके हैं। बात करेंगे यहाँ पर हिंद महासागर पर नियंत्रण करने के लिए कौन सा आपको ओटोमन तुर्क से भी, ओटोमन तुर्क से भी नाविक युद्ध लड़ना पड़ा था। बात करते हैं ओटोमन तुर्क का एशिया माइनर, सीरिया, मिस्र और कौन सा है रेवेसिया, कौन सा अरेबिया, सॉरी अरेबिया पर अधिकार हो गया था। यह आशंका थी कि लाल सागर और अरब सागर में तुर्की का हस्तक्षेप होगा। कि भाई लाल सागर, ये हमने पहले पढ़ा है कि लाल सागर और अरब सागर जो था उसमें तुर्की हस्तक्षेप करेगा, तो वहां पर उन्हें पहले ही अपनी नौसेना स्थगित कर दी थी। बात करते हैं अतः अल्बुकर्क ने गुजरात के सुल्तान से मांग की कि सुल्तान द्वीप और बेसिन के दुर्ग बनाने की अनुमति दे, तो खंबात के व्यापारिक केवल खंबात बंदरगाह से ही माल निर्यात करे। बात करते हैं तुम्हारा सुल्तान, सुल्तान किसी रूमी और ओटोमन तुर्क को अपने राज्य में ना आने दे, ये भी बात इन्होंने कही थी, ना आने दे। किससे? जो राजा हुआ करता था, कहां का बात करते हैं, बीजापुर गुजरात की बात कर रहे हैं हम, ठीक है ना। चलो अभी आगे बढ़ते हैं, इसकी देखेंगे, है ना। बात करेंगे सुल्तान किसी रूमी या ओटोमन तुर्क को अपने राज्य में आने ना दे, लेकिन सुल्तान तुर्कों की मित्रता करके पुर्तगाली नाविक शक्ति का दमन करना चाहता था। जो वहां का सुल्तान था वो पुर्तगालियों की शक्ति का दमन करना चाहता था और अरबों से हाथ मिलाना चाहता था, तुर्कों से हाथ मिलाना चाहता था। बात करते हैं अतः सुल्तान ने तुर्कों से मित्रता स्थापित की और यूरोपियों को तुर्कों की ओर से खतरा देखने को मिला। तो 1515 ईस्वी में, 1515 ईस्वी के, 1550, 1550 ईस्वी के पश्चात बना रहा। बात करते हैं 1651 ईस्वी में तुर्की नौसेना ने कहां पर मस्कट और हारमुज के पुर्तगाली दुर्गों पर असफल आक्रमण किया। किस पर असफल? मतलब सफल नहीं रहे तुर्क, यहां पर भी सफल नहीं रहे, फिर भी इसे सहायता तो मिली सुल्तान की, मगर फिर भी सफल नहीं हुआ। बात करते हैं पुर्तगालियों ने इस बीच दमन पर अधिकार करके अपनी स्थिति को सुदृढ़ बना लिया। कौन थे? पुर्तगाली थे। उन्हें दमन पर क्या किया? अधिकार बनाया, वहां पर अपना केंद्र स्थापित किया और उसको सुदृढ़ और क्या बना दिया? हार्ड बना दिया अपनी ओर से। नौसेना और पुर्तगालियों ने अंतिम टक्कर हुई किसकी? तुर्की और नौसेना, तुर्की नौसेना और पुर्तगालियों की अंतिम टक्कर हुई कब? पंद्रह की बात है। इसमें असफल होने के पश्चात तुर्कों ने यूरोपियों के प्रति समझौते की नीति अपनाई, ठीक है ना। अगले देखेंगे, अंत में 1506 ईस्वी में पुर्तगालियों और तुर्कों के मध्य समझौता हो गया।
कब हुआ? पंद्रह में, डेट याद रखना। बात करते हैं इसके अनुसार लाल सागर, अरब सागर में तुर्की को भारतीय व्यापार से समिति अधिकार प्राप्त हो गया। मतलब कि आप कहां कर सकते हो, लाल सागर और अरब सागर में व्यापार कर सकते हो, ये यहां पर अनुमति दे दी गई। ये संधि मिली, संधि मिली देखने को मिलेगी, है ना, पंद्रह छियासठ में। बात करते हैं इसके बाद तुर्क ने अपना ध्यान यूरोप में केंद्रित कर लिया। तुर्क जो थे वो यूरोप में क्या कर गए, अपना ध्यान केंद्रित कर गए। बात करते हैं और और पुर्तगालियों से उसने संघर्ष की संभावना समाप्त हो गई। 1565 ईस्वी में विजयनगर की पराजय से बीजापुर राज्य को हौसला बढ़ गया। अतः 1570 में बीजापुर के सुल्तान अली आदिल शाह ने अहमदनगर और कालीकट के जमींदारों को मिलाकर एक गुट बनाया। किसने? जो बीजापुर का शासक हुआ करता था, कौन हुआ करता था? आपको सुल्तान आदिल शाह हुआ करता था, बीजल बीजापुर का शासक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। बीजापुर का शासक कौन था? तो आपको सुल्तान आदिल शाह आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं। इन्होंने क्या किया, जो वहां के कालीकट के जमोरिन वगैरह थे, है ना, जमोरिन कालीकट का था ही, आपको पता ही है। उन्होंने क्या किया, दोनों ने अहमद अहमदनगर जाता है, है ना, आदिल शाह ने अहमदनगर, कालीकट, जमोरिन वगैरह जाता है, इनके क्या की, इनको इकट्ठा किया और एक क्या बनाया, गुट बनाया। इसका उद्देश्य पुर्तगालियों को दक्षिण भारत से कहा करना था, बाहर करना था कि दक्षिण भारत को क्या करेंगे, अपने देश से, अपने बात करें दक्षिण भारत से हमें निकाल फेंकना है, तटों से निकाल देना था। लेकिन उनने उनके चोल गोवा चोल गोवा पर आक्रमण असफल रहा। मतलब इन्होंने जो चोल गोवा पर आक्रमण किया था वो कैसा रहा, असफल रहा, क्योंकि वहां पर तो यूरोपियों की कोठी बन चुकी थी, दुर्ग बन चुके थे। बात करते हैं हिंद महासागर पर पुर्तगालियों के सफल नियंत्रण के कई कारण थे। मतलब हिंद महासागर पर जो पुर्तगालियों के सफल सफलता के कारण क्या थे, ये आपसे पूछ लिया आते हैं एग्जाम में लिखने के लिए। तो यहां पर आप देखोगे हिंद महासागर में पुर्तगालियों के सफल होने के कारण क्या थे, ये अब हम देखेंगे। तो पहला कारण क्या था इसको देखेंगे। बात करेंगे उनकी नौसेना उस समय की अन्य नौसेना से श्रेष्ठ थी, क्योंकि ये लोग समुद्र से ही आए थे और समुद्र में ये लोग बहुत ही कह सकते हैं अच्छे अच्छे जहाज थे इनके पास, बड़े बड़े, और वह इनसे टक्कर ले सकते थे। बात करेंगे समुद्री तट पर उनके महत्वपूर्ण केंद्र थे जो नौसेना और व्यापार के लिए आवश्यक सामग्री प्रदान कराते थे। हमने कहा था ना, मलक्का था, अदम था, है ना, ये सारे के सारे उन्होंने स्थापित किए थे। अगले बात करते हैं, बहुत सारे थे, चार पांच देखे थे हमने। बात करते हैं ये पड़ोसी राज्यों में भारतीयों को राजदूत बनाकर भेजते थे। जो पड़ोसी राज्य हुआ करते थे उनमें गुप्तचर भेजते थे, राजदूत बनाकर भेजते थे। राजदूत मतलब गुप्तचर ही कहते हैं, तो राजदूत बनाकर भेजते थे जिससे उन्हें महत्वपूर्ण सूचनाएं प्राप्त हुआ करती थी कि चल क्या रहा है, ठीक है ना। चलो आगे देखा जाए दूसरा और कारण क्या था, इसको देखेंगे तो बात करेंगे, उन्होंने घोड़ों के आयात व्यापार पर एकाधिकार स्थापित कर लिया, अतः भारतीय राज्यों को उनके साथ बाध्य होकर मित्रता पूर्वक संबंध रखने पड़ते थे। अगर आप नहीं मानोगे तो उड़ा दिए जाओगे, सीधी बात इनकी ये थी, ठीक है। तो आप समझ सकते हो घोड़ों का व्यापार भी ये करते थे, अच्छे अच्छे घोड़े पालते थे। तो पहले जमाने में आपको पता ही है घोड़े वगैरह से लड़ाई हुआ करती थी, हाँ, तो ये घोड़े भी अच्छे अच्छे जाति के पालते थे, यहां से वह व्यापार भी करते थे घोड़ों का। अगले बात करेंगे, यहां बात करें पुर्तगालियों के समुद्रिक व्यापार पर भी नियंत्रण तथा एकाधिकार स्थापित किया। इसकी व्यापार नीति को क्वार्टज आर्मेडा काफिला प्रणाली, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्होंने हाईलाइट नहीं किया, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है ना, इसको आपको ध्यान रखना है। ये है क्या, देखो बात करते हैं, पुर्तगालियों ने समुद्रिक व्यापार पर भी नियंत्रण और एकाधिकार स्थापित करने की एक प्रणाली बनाई थी। वो नीति क्या थी ये आपसे पूछेगा, तो वो नीति थी कौन सी, क्वार्टेज आर्मेडा, क्वार्टेज आर्मेडा काफिला प्रणाली। कौन सी थी आपके, क्वार्टेज आर्मेडा काफिला प्रणाली। इसे क्या कहते हैं, ये थी क्या, ये क्वार्टज आर्मेडा काफिला प्रणाली ये थी क्या? तो आपको ये जो प्रणाली थी, जब कोई बहुत बड़ा जहाज, जब कोई बड़ा जहाज भारत से जब इनके यूरोप की ओर क्या ले जाता था, पुर्तगालियों की पुर्तगाल की तरफ क्या ले जाता था, जब माल ले जाता था, तो ये जो थी क्वार्टज आर्मेडा काफिला प्रणाली, ये काफिला हुआ करता था, इसका सेना का काफिला। तो ये उस जहाज के चारों ओर क्या करता था, निगरानी करने के लिए चलता थे, है ना, चारों ओर निगरानी करने के लिए संस्था चलती थी। ये समुद्र में जहाजों की, व्यापारिक जहाजों की रक्षा करने के लिए बनाई गई थी। किसके लिए? ये समुद्र में व्यापारिक जहाजों की रक्षा करने के लिए बनाई गई थी। कौन सी थी? और क्वार्टज आर्मेडा काफिला प्रणाली, ठीक है ना, समझ गए ना। चलो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कहा गया। इसका अर्थ यह है कि प्रत्येक जहाज को क्वार्टज या अनुमति या पुत्र या पत्र पुर्तगालियों से प्राप्त करना पड़ता था। क्वार्टज प्राप्त करने के लिए व्यापारिक पुर्तगालियों को उनका आवश्यक शुल्क देना पड़ता था। देखो बात करते हैं, क्वार्टर्स तो हमने पहले देखा है शुल्क था क्वार्टर्स, और जो काफिला प्रणाली थी वो क्या थी, रक्षा करने वाली थी। बात करते हैं इसके बाद ही व्यापारिक जहाज समुद्र में जा सकते थे। तो बात करते हैं जहाज मतलब समुद्र पर अधिकार किसका हो गया, फिर पुर्तगालों का ही है। फिर कौन ले रहा है, टैक्स ले रहे हैं। ये देखो मुगल से भी टैक्स लिया था, मतलब अकबर से भी टैक्स लिया था इन्होंने, क्वार्टर्स लिया था। बात करते हैं बिना क्वार्टर समाप्त जहाजों को डुबा दिया जाता था। इसका ही नहीं, इतना ही नहीं, पुर्तगालियों में कुछ वस्तुओं का व्यापार भी निषिद्ध कर दिया था कि आप ये व्यापार नहीं कर सकते, सीमित कर दिए इन्होंने। बात करते हैं जैसे कि काली मिर्च, गोला बारूद, ये व्यापार आप नहीं कर सकते। ये व्यापार सिर्फ किसके हाथ में है? काली मिर्च का व्यापार कौन करेंगे? सिर्फ पुर्तगाली ही करेंगे। और बारूद का व्यापार करेंगे सिर्फ पुर्तगाली ही करेंगे, आप नहीं करोगे। बात करेंगे इस इन निषिद्ध वस्तुओं का व्यापार रोकने के लिए पुर्तगाली जहाजों की तलाशी लेते थे तथा अगर जहाज तलाशी का विरोध करते थे तो उसको डुबा दिया जाता था, ठीक है ना। तो आपको पता है, मतलब काली मिर्च लेना है तो कौन लेंगे? हम ही लेंगे, आप काली मिर्च ले नहीं सकते क्योंकि साठ गुना लाभ है भाई, ठीक है ना। आगे देखा जाए, बात करेंगे पर अधिकार कर लिया जाता था, उन पर सवार स्त्री पुरुषों को बात करते हैं मुगलों के रूप में भेज दिया जाता था, गुलामों के रूप में भेजा जाता था। और बात करते हैं इस नियम का पालन कराने के लिए पुर्तगाली नौसेना जो कौन सी थी? आर्मेडा। आर्मेडा देखिए हमने, आर्मेडा। पुर्तगाली नौसेना को क्या कहते थे? आर्मेडा कहते थे। बात करते हैं बल प्रयोग करती थी इस तथा पुर्तगाली व्यापारिक नीति को कार्टज आर्मेडा समिति नीति कहा जाता था। पहले जो उसे कहते थे वो क्या कहते थे? क्वार्टज आर्मेडा समिति कहा जाता था। यह अत्याचारी नीति थी, लेकिन एशिया के शासकों के को यह अत्याचार सहना पड़ा क्योंकि पुर्तगाल सेना अधिक शक्तिशाली थी। फिर बात करते हैं सोलहवीं शताब्दी की बात आ जाएगी अब। सोलहवीं शताब्दी की, सोलहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में पुर्तगालियों ने क्वार्टज और आर्मेडा के साथ काफिला प्रणाली भी जोड़ दी। अब ये क्या है काफिला, इसको देखेंगे। इसका अर्थ है कि जब, जब स्थानीय व्यापारिक जहाजों का एक काफिला चलता था, ये क्या था? एक स्थानीय जहाजों का एक काफिला चलता था जो क्या करता था, जिसकी रक्षा, जिसकी रक्षण पुर्तगालियों जहाज करते थे। जिसकी रक्षा कौन करते थे? पुर्तगाली जहाज करते थे। जो काफिला के साथ चलते थे उनका उद्देश्य व्यापारिक डाकुओं से व्यापारिक जहाजों की सुरक्षा करना था। मैंने बताया ना कि क्या करेंगे, जो अपने बड़े बड़े जहाज जिसमें काली मिर्च वगैरह सामान जा रहा है उसकी रक्षा करते थे ये व्यापारिक मतलब डाकुओं से, ठीक है ना। जो आस पड़ोस डाकू होते हैं लूट लेते हैं जहाज के लिए, उसकी ये रक्षा करते थे। हमने तीनों के बारे में देखा है ना। हमने देखा क्या, सबसे पहले देखा क्वार्टर्स। क्वार्टर्स क्या होता है? ये टैक्स होता है। आर्मेड क्या होती है? फोर्स होती है। आर्मेड क्या थी? फोर्स थी। और बात करते हैं कौन सा, और एक काफिला जुड़ा था, हाँ ये काफिला। और काफिला क्या था? समुद्र के जो व्यापार करते हैं उसकी रक्षा करना काफिला कहलाता था, ठीक है ना। तो यहां पर हमने पूरा देखा। बात करेंगे समुद्र पर पुर्तगालियों का, पुर्तगालियों के नियंत्रण का एक कारण यह भी था कि शक्तिशाली मुगल सम्राटों ने नौसैनिक बेड़ा बनाने की कभी प्रयत्न नहीं किया था। मतलब जो मुगल थे वो कहां पर सीमित थे? ऊपर ही सीमित थे, ऊपर ही सीमित थे। कहां से कहां तक सीमित थे, चलो ये भी बता दें तुम्हें, है ना, यहां पर लिख लो। जो मुगल थे, अकबर वगैरह वगैरह, ये मुगल थे, बाबर वगैरह, ये कहां तक सीमित थे? इधर की बात करें ब्रह्मपुत्र नदी तक, इधर बात करें तो ब्रह्मपुत्र, इधर ब्रह्मपुत्र नदी तक थे। इस ओर की बात करें और इस ओर की बात करें, इस ओर की बात करें तो कहां तक थे? एक मंदिर पड़ता है, नहीं पर्वत पड़ेगा एक।
नहीं, अब रुकना, एक पर्वत इधर पड़ेगा आपके लिए, मिलेगा हिमगिरी, नहीं रुको, ऊपर क्या पड़ेगा, ऊपर आपको होता है हिमालय तक, ऊपर आपको मिलेगा हिमालय तक, ऊपर हिमालय तक। और नीचे जो आपको देखने मिलेगा यहां पर, नीचे ये कहां तक विकसित थे, <clears throat> नीचे जो मुगल विकसित थे वो विंध्याचल पर्वत श्रृंखला तक, कहां तक, विंध्याचल पर्वत श्रृंखला जो मध्य प्रदेश में पड़ती है, मध्य प्रदेश तक ही सीमित थे। और इधर का मुझे ध्यान नहीं आ रहा, इसको एक बार देख लेना, ठीक है ना, ठीक है ना। चलो सह्याद्री पर्वत नहीं, ऐसे कुछ है यहाँ पर कोई आ, पर्वत के नाम से है, ठीक है ना। चलो अगले बढ़ते हैं। तो बात कभी कभी स्थानीय व्यापारियों ने पुर्तगालियों का विरोध किया, लेकिन अंततः उन्हें पुर्तगालियों की शर्तों का ही, मतलब पुर्तगालियों की शर्तों के अनुसार ही व्यापार करना पड़ता था, ठीक है ना। यहां तक मैं देख लिया था। चलो आगे बढ़े फिर। कभी कभी स्थानीय व्यापार पुर्तगालियों का विरोध करना, करना विरोध किया, लेकिन अंततः उन्हें पुर्तगालियों की शर्तों का अनुसार ही व्यापार करना पड़ा, क्योंकि पुर्तगाली क्या थे, बहुत ही शक्तिशाली थे। <clears throat> चलो भाई, तो यहां तक आपका क्या होता है, समाप्त होता ही है। ये हमने देखा था, डिस्कस किया हमने, ठीक है ना, इसके बारे में। और ये था क्या इसके बारे में, अभी देखेंगे, ठीक है ना। ये हमने पुर्तगालियों के बारे में डिस्कस किया, सारी कुछ बातें जो से थी, बस पुर्तगालियों का पतन रह गया अब, है ना, पुर्तगालियों का पतन रह गया। तो ये था पुर्तगालियों, पुर्तगाली नियंत्रण और व्यापारिक नीतियां देखी हमने कि व्यापारिक नीतियां उसकी कैसे थी, पुर्तगालियों का नियंत्रण कैसा था, कैसे कैसे उन्होंने मतलब प्रभुत्व स्थापित किया था, कैसे कैसे उन्होंने अपनी पुर्तगाली नियंत्रण किया था अपने देश पर, भारत पर, है ना, यहाँ पर बनाए रखने में अपना जो संप्रभुत्व था। और बात करें व्यापारिक नीतियों के बारे में देखा, व्यापारिक नीतियां उन्होंने कैसे कैसे की, इसके बारे में डिस्कस किया हमने। और बात करते और हमने क्या देखा, हमने परिवर्तित पुर्तगाली वायसराय भी यहां पर देखे, ठीक है ना, हमने परिवर्तित वायसराय भी देखे। हमें तीन बस वायसराय याद रखना है, एक नीनो याद करना है, एक फ्रांसिस्को दा अल्मीडा जो पहला, एक फ्रांसिस्को दा अल्बुकर्क दूसरा, और नीनो। बस हमें तीन को ही याद करना है, तीन से ही क्वेश्चन बनता है, चौथे से क्वेश्चन नहीं बनता। बाकी आपको क्या पूछेगा तो नीतियां पूछ लेगा, और क्या पूछेगा आपसे, पुर्तगालियों के पतन की बात करेगा। तो पुर्तगालियों के पतन जो हम देखेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।